है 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 अपका अपने डुट्र चैनल एक ए्यसी टेक्निकल क्लासेजीं है आज कढ जो भीडियो है? यो यो यूपी बोट एक्डेाशक्ट एक्ड़ाइर कर रहे हैं क्लास 10 ऐट 12 है और सब्चयक्ट है आपका हिंदि आपके आपके जो पेपर में 10 नम्बर का question आता है, जो हाई सकूल के student होंगे, exam दिये होंगे और enter की तैयारी करने उन लोग जानते हैं, लेकिन जो हाई सकूल की तैयारी भी करने उनको भी बता दें, आपके एक्जाम में 10 नमबर का प्रारब का question आता है, जो कि 5 नमबर गद्य खंड से और 5 नमबर पद्य खंड से खंड से आता है और उसमें यह रहता है कि अब्जेक्टिव टाइब कोश्चन रहते हैं तो उन सब कोश्चन के हम बात कर रहे थें तो इसका पार्ट वन हो चुका है पार्ट टू आज हम बताने वाले हैं आप लोग क्लास 10 और 12 जो हिंदी सब्जेक्ट है नाम से प्लेलिस्ट पानी हुई है वहां से सभी वीडियो जरूर देखिएगा वाईस आज की वीडियो को करते हैं प्रारम बिना देरी किये हुए और हाँ चैनल पर अगर आप लोग परिवार विजिट कर रहे तो चैनल को सब्सक्र और 12 के इस्टुडेंट के लिए एक कुश्चन इंपॉर्टेंट है तो आप लोग सभी कुश्चन को ध्यान से पढ़िएगा हम सब के बारे में आपको बताएंगे कुश्चन नवर फर्स्ट आपका कहता है भारतेंद युक के लेखक हैं तो देखिए हमने आपको सब बताया था भारतेंद युक radio कब से कब बाल क्रिश्र भर्ट जी थें ये आपके भारतेंद युक के लेखक थें ठीक इसलिए इसमें आपसे नमबरे सही हो जाएगा अगर आगे बात करें सेकेंड कोस्चन की तो सेकेंड कोस्चन आपका कहरा है स्री चंद्रावली नामक नाटक के लेखक कौन है अब देखिए आप स्री चंद्रावली नामक नाटक के लेखक कौन है आपको इध्यान देना पड़ेगा तो स्री चंद्रावली नामक चोड़ नाटक था उसके लेखक थें भारतेंदू हरिस चंद्र जी कौन थें स्री चंद्रावली नामक नाटक के लेखक भारतेंदू हरिस चंद्र जी थे इसमें आफसर नमबर ए सही हो जाएगा भारतें दुहरिष चंदरजी स्रेचंद्रावली नामक नाटक के लेखक थे और आगे अगर बात करें तो लहरों के राजहंस की बिधा है क्या करता है लहरों के राजहंस की बिधा है देखिए कोस्चन बहुत बार पुछा जा चुका है और देखिए थोड़ा कंफर्म नहीं इसके साइद जो रचनकार थें उस साइद मोहन राकेस हैं देखिए आप लोग बुक में कंफर्म कर लिजेगा साइद हुई है ठीक ना तो एक कौन से विदा है या अत्मकत्था है य पर दिखना आगर अगर बात करें तो हिंदी एकांगी के जनक कौन माने जाते हैं तो हिंदी जो एकांगी के जनक थे वो आपके रामकुमार बरमा जी थें आपको ट्रॉल टेलब की तयारी करने तो टेंथ में या आप लोग बढ़े होंगे बहुत ऐग कहानी भी दी गई तो जो हिंदी एकांके के जनक हैं उनका जो विकास किये थें वो थें रामकुमार बर्मा जी अता इसमें आपसे नमबर सी सही हो जाएगा question number 5 की बात करें परिच्छा गुरू किस गद्य विधा की रचना है देखिए यह question बहुत ही important है इससे आपके तीन question बनते हैं परिच्छा गुरू किस विधा की रचना है। तो देखे परिच्छा गुरू आपका उपन्यास है। क्या है परिच्छा गुरू आपका उपन्यास है। और यह कैसा उपन्यास है। पूछ सकता है प्रथम मौलिक उपन्यास कौन सा है। वह है आपका था परिच्छा गुरू प्रथम मौलिक उपन्यास आपका क्या था परिच्छा गुरू और इसके रचनाकार कौन थें इसके रचनाकार थें स्री निवास दास जी इसके रचनाकार थें आपके स्री निवास दास जी तो इस question को बहुत ध्यान से पढ़िएगा आप लोग क्योंकि इसमें तीन question बन सकते हैं परिच्छा गुरु का किस गद्य विधा की रचना है तो यह आपका उपन्यास है फ्रता मौलिक उपन्यास काउन सा है परिच्छा गुरु है परिच्छा गुरु के रचनाकार काउन है श्री निवास दास्ची है तो आप लोग इस question को ध्यान से पढ़िएगा question number six की बात करते हैं तो तितली उपन्यास के रचनाकार काउन है तो देखे सबसे पहला question पूछ सकता है तितली क्या है तितली क्या है उपन्यास है नाट्य का अनिवन्द क्या है तो तितली जो आपका है वह क्या है उपन्यास है तितली जो आपका है वह क्या है उपन्यास है पूछरा इसके रचनाकार काउन है तो इसके रचनाकार जो थें वो थें जैसंकर प्रसाद जी तoh इसमेयापसर नमर सी होगा तितली उअपन्यास के रचनाकार जैसंकर परसाजी हैं कुश्चन नमर सेवन की बात करें तो बार्बध्श की आत्मकथा किस विधा की रचना है देखिए इसमें आत्मकथा गया है बारभट की आत्मकथा तो आपको कन्फूज मत होएगा कि यह आत्मकथा होगा यह जो है आपका यह भी एक उपन्यास ही है बारभट की जो आत्मकथा है यह एक रचना है और यह कौन से रचना है किस विदा की रचना है यह आपका एक उपन्यास है यह मत कन्फिज रहेगा कि जब आत्मकत्था लिखा है तो यह आत्मकत्था होगा लेकिन ऐसा नहीं है वारभट की जब आत्मकत्था है वह एक उपन्यास विधा की रचना है बोलगा से गंगा कत्य विधा की द्रिष्टी से क्या है देखिए बहुत बार आपके एक्जाम में पुछा गया और इंपॉर्टेंट भी है बोलगा से गंगा कत्य विधा की द्रिष्टी से क्या है तो यह देखिए आपका कहानी संग्रह है यह आपका कहानी संग्रह है और इ इसके रशनाकार कौन थे हैं इसके रशनाकार है राहुल सांकृतियायन जी राहुल सांकृतियायन जी कोश्चन आप से पुछ सकता है वो लगा से गंगा के रशनाकार कौन है तो राहुल सांकृतियायन जी और यह कौन सी विधा है तो कहानी संगर है तो आसा गरता हूँ कि तरफ चलते हैं कि कह रहा है हिंदी की प्रथम कहानी हिंदी की प्रथम कहानी कौन सी है तो हिंदी की जो प्रथम कहानी थी वो थी इंदू मती यह कुस्चन बहुत आपके एक जाम में पूछा गया बहुत बार और जो भी प्रथम बार हुआ है वो सब जाम में आपके योजय का हिंदी की प्रतम कहानी इंदू मती है और अगर आगे बात करें तो कह रहा है असोक के फूल किस विधा की रचना है असोक के फूल आपका कोई रचना है यह किस विधा की रचना है तो जो असोक का फूल था यह आपका निवन्ध है और कैसा निवन्ध है यह भी question पूशा जा सकता है असोक का फूल निवन्ध तो है लेकिन कैसा निवन्ध है तो यह एक प्रकार का ललित निवन्ध है निवन्ध भी आपके कई प्रकार के होते हैं तो असोक के फूल जो है वह आपका ललित निवंद है तो इसमें आप से नमबरे सही हो जाएगा तो गाइस आज का भी टेन कोस्टन कंप्लीट हो गया अब आके हम प्रयास करेंगे कि आप लोगों का कुछ स्लेबस भी आगे बढ़ाया जाए जैसे आपके गद्धिक भाग के जो भी दिये गए है कहानी दिये गए है परग्राफिद दिये गए है उस सब थोड़ा आगे बढ़ाया जाए इसको यहीं पर करते हैं ब्रेक अब आगे से आपके चैप्टर से टार्ट होंगे बीच बीच में ये सब आपको मिलता रहेगा तो गाईस अगर आपको कोस्टन समझ में आये हो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक क्मेंट सेयर जरूर कर दीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा